अगर आप बुलेगा तो जो पिलावल ठाना से लेकर के जो इधर आता है पस्तुरी का बना हुआ है जो आपको नवाडी जो सड़क जाती है बना हुआ है लेकिन आपको यह बता दे कि पिछले सरकार में एक साल में हम लोग 50 किलो मिटर और सब्सक्राइब इस सरकार में दो साल में 5 किलो मेटर सबक हम लोगों को मिला है जवाब आप स्वैम कर लिखियेगा या आप जनता को खुद बताईएगा ये पांच किलो मेटर इतने बड़े छेत्र में जास्तिफाइड है जहां अभी तक 100 किलो मेटर होना चाहिए अगर 100 किलो मेटर हमको मिलता तो अभी कि वह गदोखर का रोड़ेगम फर्स क्लास बाता है कारण यह सब्सक्राइब नगर निगरम में जिसता से भी काम चल रहा है सुन्दी करण का उसमें काफी खामिया देखे ने को मिल रही है इसको लेका आप पर कुछ पताएंगे दिए दो भीशाइज है एक तो नगर कि अपर निगरम में जिस गुनवता के साथ बन रहा है उसमें हमको जरूर कमेंट है दो एक तो जंडा चौक पर जो स्टील का लगा हुआ है अगर आप देखेंगे उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है अगी आप लेक सकते हैं कहीं से चिपका हुआ है कहीं से दब गया है दूसरा जो दीवी सी चौक पर लगा हुआ है तो किसी भी दिन आप दिखेंगा कि दुरगटना हो गया हुआ को गाड़ी में उसको थोड़ देगा तो सुरच्छा के जो मानक है सुरच्छा के जो उपाय उसमें नहीं किये गया है मुझे मेरा विरोद केवल इतना है तो एक जनपत नीदी होने करा तो आप यहां के जो करवशारी है डीवी सी यहां पर उनसे आप बात करेंगे उनको कुछ आप बताएंगे नगर निगम के संग्यान में इसको दिया देखिए फिर आपको मैं बताओं कि मैं नगर निगम में रह चुका हूं जी बिल्कुल न उन्होंने निडने लिया तो उस निडने का मैं भी संभान करूँगा लेकिन जो गल्ती है उनकी वो मज़िए आप एक जनपत नीदी होने करनाते ही यहां के लोगों के साथ जो हो रहा है जो यहां पर सुंधीकरन के नाम पर घुटाला चल रहा है उस पर आप कुछ बोल सक गनतंत्र न्यूस की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को ओन करें